विध्यार्थी की जीवन में भी दो प्रकार के उत्वरे रखोते हैं 2008 की परिक्षा में अंतिम रूप से चाइनित नहीं होने पर मुझे किसे ने कहा कि तू तो केवी की नोकरी से संतोश कर ले यह आरेस बनना तेरे बसकी बात नहीं है तो एक दूसरे मित्र ने कहा कि गिरकों कर रे कंथडा हिरण कशो घी खाए आख चरे और पून भगे घोड़ा श्यू आगो जाए कि हिम्मत कर हुमकार भर हिरण कौन सा घी खाता है लेकिन घोड़ों से आगे जाता है एक था उत्प्रेरण और दूसरा था दूस्प्रेरण दूस्प्रेरण ना स्वें करे ना दूसरों के दूस्प्रेरण का शिकार हो अपने मुकाम अपने उसूल खुद ताई करे और हर बार लोगों की अब एक्षाओं पर खरा उतरने की कोशिश ना करे एक बार रात के समय एक दुकानदार बंद करने ही वाला था कि ये कुट्टा उसके पास में आया कुट्टे के मुँ में थेली थी और उसमें कुछ समान की लिस्ट थी दुकानदार में थेले ली उसमें समान डाला बाकी पैसे डाले और सामने रख दी कुट्टे ने थेले मूँ में उठाई और चल दिया दुकानदार से रहा नहीं गया वाश्चर ये चकीत होकर कुट्टे के पीछे पीछे गया ये जानने के लिए कि इतने समझदार कुट्टे का मालिक कौन है कुट्टा कुछ देर बस स्टॉप पर खड़ा रहा बस आई उसमें चड़ गया कंड़क्टर पास आते ही उसने गर्दन आगे कुछ पैसे और घर का पता था कंड़क्टर ने उसे टिकर दे दी बाकी पैसे बेल्ट में वापस रख दिये जो ही अपना स्टॉप नजदीक आया कुछ बस में आगे की तरफ आ गया और पूछ हिला कर इशारा किया बस रुखने पर कुछ उतर गया और आगे चल दिया दुकांदार भी उसके पीछे पीछे चला कुछ ने अपने पैर से दो तिन बार दरवाजा खट कटाया मालिक बाहर निकल कर आया और उसने लाठी से कुट्टे की पिटाई की आप सूच रहे होंगे की क्यो मालिक भी सूच रहा था उसने पूछा इसका कारण तो मालिक ने कहा बत्तमीज ने सारी नींड खराब कर दी चा भी लेके नहीं जा सकता था घड़ा कहें का मित्रो जीवन की सचाई भी यही है लोगों की आपसे अपेक्षाओं का कोई अंत नहीं है जरा साब चुके कि आप में बुराईया निगाल देंगे और पिछली सारी अच्छाईयों को भूल जाएंगे इसलिए आप तो बस अपना कर्तब भी कर्म करें आगे बहुत सी कठिनाईया है मा जी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है मा जी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है इस पार कुछ मगर उस पार बहुत है जिस शहर में खोली है तूने सीशे की दुकान उस शहर में पत्थर के खरिदार बहुत है लेकिन अगर आपने इष्चे कर लिया है कि आपको इस कठिन रहा पर चलना है अगर आपने सोच लिया है कि अब जलेपी की तरह इसमें उलज ही गए है तो फिर क्यों अचाशनी में डूब कर जिंदगी का मजा लिया जा जो लोगों की नजरों में बुरे हैं आप कहते हूंने कि बैनित्रदान कर सकते हैं अपने आसपास के परीबश में केवल उन्ही तथ्वों को प्रविष्ट होने की अनुमते दे जो सकारात्मक हो, विचारात्मक हो, बोधात्मक हो, सही दिशा देने वाले हो अन्यता आपके मस्तिश्क में प्रोध इर्शा और द्वेश के रासाइनिक दुश्प्रभाव दिखने लगेंगे जो आपकी सोने की ठाली में पीतल की मेख जैसे आशोबनी ये लगें तो अन्यति